Hello friends, welcome to study with Neelam. जैसा कि आप लोगों ने सुना होगा, DRDO के द्वारा प्रलय मिसाइल का सफलतापूर्वक पहला परीक्षण किया गया है। चलिए तो जानते हैं क्या है प्रलय मिसाइल और क्या है इसकी विशेषताएं। DRDO ने नई पीढ़ी की सबसे पहली चीज़ आपको याद रखना है, ये न्यू जनरेशन की मिसाइल है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। प्रलय मिसाइल का प्रथम उड़ान परीक्षण किया है। यह परीक्षण ओडिशा के तट के समीप डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप व्हीलर द्वीप से किया गया है। यह स्वदेशी रूप से निर्मित सतह से सतह पर मार करने वाली कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है। ये आप यहाँ पर देख रहे हैं, इसकी बहुत ही खूबसूरत सी जो पिक्चर्स है इस मिसाइल को टेस्ट करते समय। इस मिसाइल की मारक क्षमता 150 किलोमीटर से 500 किलोमीटर तक है। यह 500 किलोग्राम से 1000 किलोग्राम तक के पेलोड को ले जाने में सक्षम है। अब यहाँ पर आपके दिमाग में आएगा कि पहले से ही हमारे पास अस्त्र मिसाइल है, पृथ्वी मिसाइल है, आकाश मिसाइल है, उसके बाद इस मिसाइल की क्या खूबी है। तो पहली चीज़ तो ये कि देखिए हमें जैसे अग्नि रेंज है हमारी पाँच हज़ार, चार हज़ार, तीन हज़ार, ढाई हज़ार, तो हमें इतनी ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत ही नहीं है। हमें जो युद्ध का क्षेत्र है वो अब क्या हो चुका है, सिमट चुका है। अब हमें शॉर्ट रेंज मिसाइलों की ज़रूरत है जो छोटे क्षेत्र में, छोटे एरिया में, जैसे 150 किलोमीटर से 500 किलोमीटर के एरिया में ही जिनकी आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि किसी भी देश को इतनी दूर जाके मारक क्षमता नहीं करनी कि 3000 5000 की ज़रूरत हो। ओके, अब किसकी ज़्यादा ज़रूरत है, शॉर्ट रेंज मिसाइल की। तो इसलिए ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा बड़ी उपलब्धि है इस मिसाइल के लिए। और क्योंकि देखिए DRDO तो लगातार जो एस आर बी एम मिसाइलें हैं इनका लगातार परीक्षण कर ही रहा है। और सबसे अच्छी बात है इस मिसाइल की कि ये एक 500 किलोग्राम से 1000 किलोग्राम तक के पेलोड को ले जाने में सक्षम है। जो अभी मिसाइलें हैं वो इतनी ज़्यादा मात्रा में जो भार है, पेलोड है, उसको नहीं ले जा सकती थी। यह ठोस ईंधन की बैलिस्टिक मिसाइल है जो कि DRDO की पृथ्वी मिसाइल पर आधारित है। यहाँ देख लेते हैं हम, ये इसकी खूबियां हैं प्रलय मिसाइल की। युद्ध क्षेत्र में दुश्मन को नेस्तनाबूद करने में ये बड़ी भूमिका निभा सकती है। प्रलय मिसाइल को जमीन के साथ साथ कनस्तर से भी दागा जा सकता है। एक कनस्तर है उस पर इसे आ, किया जाएगा अपलोड लोड करके, और इसे क्या कर दिया जाएगा, तैयार करके इसे फायर कर दिया जाएगा। और जो सैनिक रहेंगे वो इसे फायर करके लॉन्च करके किसी जगह छुप भी सकते हैं। ऐसा नहीं अब तक क्या होता था, यहाँ पर खड़े रहकर आपको इसको लॉन्च करना होता था, लेकिन आप इसे लॉन्च कर सकते हैं और छुप भी सकते हैं कहीं जाकर। और ये क्या है, जो इसका टारगेट मूव होगा तो ये मिसाइल भी उसी दिशा में क्या होने लगेगी, मूव होने लगेगी। तो ये बहुत ही ज़्यादा प्रलय मिसाइल जो है बहुत ज़्यादा खूबियों वाली मिसाइल है। मतलब ऐसी मिसाइल है, अभी तक आपने मिसाइल से किसी चीज़ को टारगेट किया है, कोई भी दुश्मन का कोई भी क्षेत्र है तो वो टारगेट स्थिर है, तो ये बस उस बेसिकली उसी टारगेट को ही टारगेट करती थी। लेकिन अब ये टारगेट अगर आपका मूव होता है तो ये मिसाइल भी क्या हो जाएगी, मूव हो जाएगी। दूसरे शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइलों की तुलना में ये ज़्यादा घातक है। मतलब इसका जो टारगेट रहेगा वो किसी भी स्थिति में अब बच नहीं सकता।
इसीलिए इसका नाम प्रलय मिसाइल रखा गया है। प्रलय अपने हमले को सटीक निशाने के साथ साथ ध्वस्त करने में पूरी तरह कामयाब है। मिसाइल को अत्याधुनिक साजो सामान से लैस किया गया है और ये यही पेलोड होता है जब ये अपने साथ कितना पेलोड क्षमता के साथ 500 से लेके 1000 किलोग्राम तक के पेलोड ले जाने में ये सक्षम है। इस मिसाइल को मोबाइल लॉन्चर से भी प्रक्षेपित किया जा सकता है। इसमें अत्याधुनिक नेविगेशन प्रणाली के साथ साथ इंटीग्रेटेड एवियोनिक्स का उपयोग किया गया है। यह मिसाइल सशस्त्र बलों को सुनिश्चित रूप से युद्ध क्षेत्र में अग्रणी बनाने में अपना योगदान देगी। भारत का पहला स्वदेश निर्मित मिसाइल पृथ्वी थी। प्रलय मिसाइल मार्च 2015 में इसके निर्माण की अनुमति मिली थी। इसके लिए बजट लगभग तीन सौ बत्तीस दशमलव अट्ठासी करोड़ यूएस डॉलर में 57 मिलियन 2020 में ये डिसाइड हुआ था। ओके, DRDO इसी श्रेणी में और मिसाइलों का निर्माण कर रहा है जो अभी क्या है ऑपरेशनल बन रही हैं। प्रहार जिसकी जो रेंज रहेगी 150 किलोमीटर, प्रगति जिसकी रेंज 170 किलोमीटर और प्रांस जिसकी 200 किलोमीटर है। तो आने वाले दिनों में आप और भी एसआरबीएम मिसाइलों को देखेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो ये था आज का लेक्चर। आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thanks for watching and take care.